हेलो एवरीवन, कैसे हैं और क्या खबर आपके? देखिए, किसी स्टॉक से आपको हाई रिटर्न मिल रहा है तो हो सकता है उसके साथ उतना ही हाई रिस्क भी हो, लेकिन स्टॉक मार्केट में कुछ कंपनियां ऐसी भी है जिनके स्टॉक रिटर्न दे या ना दे, लेकिन डिविडेंड दे के आपके इन्वेस्टमेंट को मजबूत करती है। और वहीं पर हम आपके लिए लेकर आए हैं 10 ऐसी कंपनी जो अपने इन्वेस्टर को सालाना 6 से 10% का डिविडेंड देती नजर आती है। और यहाँ पर अगर आप 5 लाख रुपए का इन्वेस्ट करते हैं तो हर साल 50,000 रुपए का डिविडेंड घर बैठे पा सकते हैं। डिविडेंड स्टॉक से पैसा कमाने का बहुत ही अच्छा जरिया है। स्टॉक परफॉर्म करता है नहीं करता है, डिविडेंड देने वाले स्टॉक में इन्वेस्ट करने से आपकी इन्वेस्टमेंट पर कुछ ना कुछ रिटर्न हमें मिलते रहते हैं। हो सकता है आप में से काफ़ी लोगों को डिविडेंड का ना पता हो, तो एक लाइन बता दूं कि डिविडेंड वो अकाउंट है जो कंपनी अपने प्रॉफिट में से आपको यानी शेयर होल्डर को देती है। मान लीजिए कोई एक्स शेयर जिसने अपने शेयर होल्डर को 5 रुपये डिविडेंड देने का प्रस्ताव रखा, तो आपके पास उससे कंपनी के जितने भी शेयर हैं उससे हर शेयर पर आपको 5 रुपए का डिविडेंड मिल जाएगा। तो मान लीजिए अगर आपके पास 1000 शेयर हैं तो आपके डिविडेंड की वैल्यू हो गई 5000 रुपए। डिविडेंड फिक्स नहीं होता है, कंपनी चाहे दे कम दे, वो डिपेंड करता है कंपनी पर। कई बार तो कंपनियां अपने शेयर होल्डर को लुभाने के लिए उन्हें प्रॉफिट हो ना हो तो भी देती है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा डिविडेंड क्या है। तो अब चलते हैं उन कंपनियों की लिस्ट पर। वीडियो के लास्ट में एक ऐसी आई ओपनर चीज बताऊंगा जो डिविडेंड को लेकर आपके आंखों को खोल देगी। तो वो लास्ट वाला पार्ट है ना, जरूर देखिएगा, बहुत कम लोग बताते हैं, कोशिश की है सच बताने की। तो मैं Mukul Agrawal आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन हिट करें, नोटिफिकेशन ऑन कर ले, जिससे जब भी वीडियो अपलोड होती है आपको पता चलेगा और आप सीखेंगे और कमाएंगे। पहले आज की हमारी वीडियो के स्पॉन्सर हैं स्टॉक बैटल। ये एक ऐसा एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म है जिसमें एक वीकली कॉन्टेस्ट में आप हिस्सा लेकर पैसा कमा सकते हैं। ये कॉन्टेस्ट फ्री भी होते हैं, पेड भी। फ्री टूर्नामेंट के प्राइस पुल $200 हैं, सो कोई भी पर्सन बिना इन्वेस्टमेंट के अर्न कर सकता है एक सर्टेन अमाउंट डेली बेसिस पर, जहां फर्स्ट प्लेस होल्ड करने वाले को $50 मिल सकता है, जो कि एक ग्रेट चांस है मनी अर्न करने का। और अगर बात करें पेड टूर्नामेंट की तो उनका पुल प्राइस काफ़ी हाई है। और अगर आपको भी एक अच्छा अमाउंट अर्न करना है तो आप ट्राई कीजिए, इस ऐप को डाउनलोड कीजिए, टूर्नामेंट स्टार्ट कीजिए, वो भी घर बैठे बैठे। सोने पे सुहागा बात यह है कि ऐप डाउनलोड करने से आपको मिलेगा बोनस गिफ्ट। अब चलते हैं हमारे मेन टॉपिक पर। तो पहला शेयर है Hinduja global solution limited. Business process management के बिजनेस में इन्वॉल्व है। World wide voice and non voice based service जैसे contact centre solution, business Back office transaction process service offer करती है। डिविडेंड यील्ड जो है लास्ट ईयर का 10.1% का है। डिविडेंड पे आउट जो है वो 25% फाइनेंशियल ईयर 2021 का, 2020 का 21%, 2019 का 12%। अगर शेयर की परफॉर्मेंस की बात करें तो एक साल में 15% का रिटर्न और पाँच साल में 264% का रिटर्न दिया है। अगर दूसरे स्टॉक के तरफ जाते हैं तो पावर जनरेशन से रिलेटेड कंपनी है जिसका नाम है आरईसी, ये डिस्ट्रीब्यूशन में भी है। वहाँ पे डिविडेंड यील्ड अगर लास्ट ईयर का देखें तो 9.74% है। डिविडेंड पे आउट का अगर देखें 2021 का तो 30%, 2020 का 44%, 2019 का 38%। एक साल का अगर स्टॉक का परफॉर्मेंस देखेंगे तो माइनस सिक्स परसेंट है और फाइव ईयर्स का देखेंगे तो माइनस फोर्टी थ्री परसेंट है। तीसरा इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन पे जाते हैं तो भारत की एक कंपनी जो पेट्रोलियम उत्पाद के रिफाइनिंग, पाइपलाइन, ट्रांसपोर्टेशन, मार्केटिंग से लेकर R and D, exploration, production, marketing of natural gas में शामिल कंपनी है। इनका डिविडेंड जो है 9.3% का है। डिविडेंड पे आउट अगर हम देखते हैं तो फाइनेंशियल ईयर 2021 का 51%, 2019 का 49%। अगर एक साल का परफॉर्मेंस देखें तो 33.96% का रिटर्न इन्होंने दिया है। वहीं पर नेक्स्ट शेयर है पीएफसी, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन का। यहाँ पर ये इंडियन पावर सेक्टर में फाइनेंशियल बैकबोन की तरह काम कर रही हैं। 9% का लास्ट ईयर का डिविडेंड यील्ड है इनका। अगर 2021 के हम डिविडेंड पे आउट की बात करें तो 22%, 2020 की बात करें तो 35%, 2019 की बात करें तो 0% है। वहाँ पर अगर एक साल का परफॉर्मेंस देखते हैं तो 3.58% का रिटर्न दिया है। अगर 5 साल पे जाते हैं तो minus twenty nine point five three percent का रिटर्न है। यानी हम आपको पॉजिटिव और निगेटिव सब बता रहे हैं, सिर्फ अच्छी नहीं बुरी बातें भी जानना ज़रूरी होती है और वीडियो को लाइक करना उससे ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो हमें पता चलेगा कंटेंट आपको पसंद आ रहा है। नेक्स्ट शेयर है एनएमडीसी का। कंपनी आयरन ओर, डायमंड के एक्सप्लोरेशन, प्रोडक्शन, विंड पावर के सेल्स में इन्वॉल्व है। डिविडेंड यील्ड लास्ट ईयर का 8.8% का है। डिविडेंड पे आउट पे अगर आते हैं तो फाइनेंशियल ईयर 2021 का 36%, 2020 का 45%, 19 का 37% है। वहीं वन ईयर में माइनस नाइन पॉइंट फोर एट परसेंट का रिटर्न और 5 साल में अच्छा रिटर्न 22% के पास का है। अब आते हैं कोल इंडिया, कोयले के माइनिंग प्रोडक्शन में इन्वॉल्व है, राइट। इनका डिविडेंड यील्ड लास्ट ईयर का 8.6% है। अगर पे आउट पे आते हैं फाइनेंशियल ईयर 2021 का तो 78%, 2020 में 44%, 2019 में 46%। वहाँ पर अगर इस शेयर के परफॉर्मेंस को देखोगे तो एक साल में 37.18% का रिटर्न, अगर 5 साल में जाओगे तो माइनस थर्टी थ्री परसेंट का रिटर्न। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा ऑलसेक टेक। जी हाँ, ग्लोबल लीडिंग प्लेयर है, फॉर्चून 100 कंपनियों और दूसरी इंडस्ट्री लीडर कंपनियों को आउटसोर्सिंग सॉल्यूशन प्रोवाइड करा के देती है। कंपनी के सर्विस में आता है verification, processing of order received through telephone call, telemarketing, इस तरह की काम में ये हैं। इनके 3 डिलीवरी सेंटर चेन्नई, बेंगलुरु, एनसीआर में है। अगर इनके डिविडेंड यील्ड पे आते हो तो 8.5% का है।
अगर हम डिविडेंड पे आउट देखते हैं तो फाइनेंशियल ईयर 2021 का 55%, 2020 का जीरो, फाइनेंशियल ईयर 2019 का 97%। वहाँ पर इसका परफॉर्मेंस अच्छा है, एक साल में 49.80%, पाँच साल में 33.82%। उसके बाद नेक्स्ट स्टॉक है हमारा PTC India, mainly power trading में इन्वॉल्व है और इनका डिविडेंड यील्ड लास्ट ईयर का 7.9% है। डिविडेंड पे आउट पे आते हैं तो फाइनेंशियल ईयर 2021 के लिए 49%, 2020 के लिए 44%, 2019 के लिए 28% का है। वहाँ पर अगर इसके परफॉर्मेंस पे आते हैं तो एक साल का 5.99% और पाँच साल का 12.64%, लेकिन निगेटिव में है, पॉजिटिव में नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक है SAIL, steel authority of India, steel largest steel making company है, महारत्न में शामिल है। इनका डिविडेंड यील्ड लास्ट ईयर का 6.1% का है। डिविडेंड पे आउट आएंगे फाइनेंशियल ईयर 2021 पे तो ये 28%, 2020 पे 0%, 2019 पे 9%। अगर एक साल का रिटर्न देखें तो माइनस में है 32.47% और पाँच ईयर में आए तो पॉजिटिव है 49.42% के साथ। और हमारा लास्ट स्टॉक है हुडको, housing and urban development corporation limited, business of financing housing and urban development activities में इन्वॉल्व है। 6% का डिविडेंड यील्ड है। जब लास्ट ईयर का हम आते हैं फाइनेंशियल ईयर 2021 के पे आउट पे तो 28%, 2020 वाले पे 36% और 2019 वाले पे 14% का है। एक साल में शेयर ने माइनस ट्वेंटी पॉइंट फोर सेवन परसेंट का रिटर्न, पाँच साल में minus fifty three point one four percent का रिटर्न दिया है। तो ये 10 कंपनियां थी जो डिविडेंड पे कर रही हैं, लेकिन सिर्फ डिविडेंड को देखकर कभी पैसा नहीं लगाना चाहिए। इसके तीन कारण। पहला, इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि ये आगे भी पे करे। दूसरा, इनमें से ज़्यादातर पीएसयू कंपनियां हैं जिनका मोटो होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इनकम प्रोवाइड कराना। इन केस अगर उनका प्राइवेटाइजेशन होता है तो इनके डिविडेंड पे निगेटिव इम्पैक्ट आएगा और पीएसयू वैसे भी ज़्यादा बेहतरीन रिटर्न नहीं दे पाते हैं। तीसरा कि जैसा कि आपने देखा कि इन कंपनियों का शेयर प्राइस और परफॉर्मेंस बहुत लो है, कुछ ही कंपनियां ऐसी थी जो अच्छा परफॉर्म कर रही थी, यहाँ तक कि 3 साल में इनके प्राइस भी गिरे हैं। तो ये एक ड्रॉबैक है क्योंकि प्राइस शेयर के अगर गिर रहे हैं तो वो भी एक लॉस में ही काउंट आएगा। तो हमने भाई वाला काम किया, नेगेटिव पॉजिटिव दोनों बताकर। तो आप इसमें से अच्छा चुनिए और अच्छे को अपने पास रखिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे सब जाने डिविडेंड का पूरा सच। Thank you so much. रुक जाओ रुक जाओ, देखो शुरू में अब ये लास्ट में जो एक चीज़ बताया ना उसको शुरू में हाईलाइट करना पड़ेगा। जैसे हमने शुरू में एक बात बोला था कि डिविडेंड समझ गए होंगे क्या होता है, अब जानते हैं उन कंपनी को, तो वहीं पर हम बोलेंगे जो हम बोल रहे हैं उसको लगा देना।